दोस्तों, NK auto tips में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये मेरा tata tiago पर पहला वीडियो है। तो दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले ही tata tiago का टॉप मॉडल XZ plus लिया है। तो मैंने विचार किया है कि मुझे भी इस कार, कार के बारे में जो भी रिव्यू है लोगों को बताना चाहिए। तो मैं आपको इसके कुछ रिव्यू है मैं बताऊंगा। आप लगभग आप सब लोगों ने इस कार के बारे में अधिकांश रिव्यू देख चुके होंगे, लेकिन कुछ छोटी छोटी बातें ऐसी है जो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा और मैं आपको इसमें लगभग अलग अलग वीडियो में अलग अलग चीज़ के मैं इसमें आपको रिव्यू दूंगा। तो मैं आज आपको सबसे पहले इस कार की जो आगे जो डिस्प्ले है, इसकी जो एमआईडी है, इसके बारे में आज आपको जानकारी दूंगा कि ये एमआईडी क्या है और कैसे काम करती है। तो देखिए जो ये देखिए जो हमें इस कार के साथ ये रिमोट की मिली है, इसे हम फ्लिप की भी कह सकते हैं। इसमें आप जैसे यहाँ से इसको बटन को प्रेस करते हो तो यहाँ से ये चाबी बाहर निकल जाती है। और यहाँ पर ये इसके रिमोट के बटन दिए हुए तीन दिए हुए, लॉक, अनलॉक और ये यहाँ पर ये हेलोजन लाइट का है, जो आप जब भी इसको दबाओगे तो इसकी बाहर से हेलोजन लाइट इसकी यहाँ पर चालू हो जाएगी। तो मैं आज आपको यहाँ पर केवल इसकी एमआईडी के बारे में ही बताऊंगा कि कैसे काम करती है। इसके बाद में आपको इसके एवरेज के बारे में बताऊंगा और इस गाड़ी को मैंने कितना चलाया है, सब इसके बारे में आपको अलग अलग वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो अब हम इस कार की चाबी को लगाते हैं, देखते हैं। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तीन बार पे। तो इसको हम जब तीन बार घुमाते हैं तो इस गाड़ी की यहाँ पर एमआईडी स्टार्ट हो जाती है। तो मैं तो दोबारा बताता हूँ आपको, ये मैंने इसको ऑफ कर दिया है। तो देखिए जब आप इसको फर्स्ट, सेकंड और थर्ड बार करते हो तो इस प्रकार ये एमआईडी यहाँ पर दिखाई देती है। अब इसमें आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो इधर वाला जो भाग है ये ये इसके आरपीएम को बताता है। तो ये जो इसका लेफ्ट वाला भाग है, इस एमआईडी का जो लेफ्ट साइड वाला भाग है, इसके आरपीएम को बताता है लंबा। तो ये 8000 आरपीएम तक इंजन यहाँ पर चल सकता है। अब आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर कुछ इंडिकेटर दिए हुए हैं यहाँ पर। तो ऊपर वाला यहाँ पर ये जो ऊपर चिराग टाइप का दिख रहा है, ये ऑयल के बारे में है, ये बैटरी के लिए है और ये इंजन चेक लाइट है यहाँ पर। अब ये गाड़ी बंद है इसलिए यहाँ पर ये बताया जा रहा है। और यहाँ पर आपको जो यहाँ पर ये रेड कलर का दिखाई दे रहा है, ये ये हैंड ब्रेक के लिए है यहाँ पर। और यहाँ ऊपर ये जो लाइट दिखाई दे रही है, डी लिखा हुआ है। तो मैं यहाँ पर मैंने अभी सीट बेल्ट लगा नहीं रखी है, क्योंकि दोस्तों अभी ये कार खड़ी हुई रुकी हुई, इसलिए मैंने अभी इसमें सीट बेल्ट नहीं लगा रखी है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये राइट साइड में ऊपर की तरफ ये आ, यहाँ राइट साइड में ऊपर की तरफ यहाँ पर ये कार के टेम्परेचर को बताता है। यहाँ पर ये एच और यहाँ सी लिखा हुआ है, कूल सी मतलब यहाँ पर भी लो टेम्परेचर पे है और यहाँ हाई पे आ रहा है। यहाँ इसके अलावा यहाँ पर ये फ्यूल मीटर है, ये वाला, कि इसमें यहाँ पर कितना फ्यूल भरा हुआ है। अब इसमें मैं आपको जो नीचे की यहाँ पर ट्रिप मीटर है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। तो देखिए इसमें यहाँ पर ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है सात सौ पचास किलोमीटर। इस कार को मैं जी लिए हुए लगभग दस दिन हो चुके हैं और इसको मैंने यहाँ पर सात सौ पचास किलोमीटर चलाया है। और यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर फ्यूल के बारे में बता रहा है कि कार में भी कितना फ्यूल है और ये कितने किलोमीटर चल सकती है। तो यहाँ पर ये भी जितना फ्यूल है इस फ्यूल में चार सौ इकतालीस किलोमीटर चल सकती है। और दोस्तों इसको मैंने यहाँ पर चेक करके भी देखा है, वास्तव में ये बिल्कुल सही रीडिंग आती है कि जितना फ्यूल है गाड़ी में और आपके एवरेज को कैलकुलेट करके ये कार यहाँ पर बता देती है आपके फ्यूल को देखकर कि आपकी गाड़ी यहाँ पर कितनी और चलेगी। और इसको मैंने कैलकुलेट भी किया है, लगभग ये कुछ ऊपर नीचे चलता रहता है। अगर आपका कार एवरेज अच्छा दे रही है तो बढ़ जाता है और कार एवरेज कम देती है तो उस कंडीशन में कम हो जाता है। अर्थात आपको पहले ही पता लग जाता है कि आपकी कार कितनी दूरी तक चलेगी, आपको कब फ्यूल इसके अंदर भराना है। इसके अलावा आप यहाँ बीच में जो लाइन देख सकते हो, यहाँ लिखा हुआ है जीरो से थर्टी। तो ये जो लाइन आती है यहाँ पर इंस्टेंट माइलेज, मतलब आप जब गाड़ी चला रहे हो तो उस टाइम गाड़ी उस समय तो गाड़ी उस समय यहाँ पर कितना माइलेज दे रही है उसके बारे में यहाँ पर ये बताती है। तो इसमें जितना यह आपके तीस के जितना नज़दीक रहेगा आपका कार उतना अच्छा माइलेज देगी। तो हमेशा आप इसे पता लगा सकते हो कि आपको कार की एक्सीलेटर कितना दबाना है, किस प्रकार गाड़ी चलानी है, तो इसमें पता लग जाता है कि हमारी गाड़ी यहाँ पर कितना एवरेज देगी। इसके अंदर आपको दो ट्रिप मीटर दिए हुए हैं। इसमें हम राइट साइड के बटन को प्रेस करेंगे तो ट्रिप मीटर देखो, सॉरी देखो इसमें यहाँ पर एक बार मैंने इसको प्रेस किया तो यहाँ एक टेम्परेचर का भी आ रहा है, यहाँ थर्टी वन डिग्री सेंटीग्रेड अभी कार का अंदर का टेम्परेचर यहाँ बताया जा रहा है, क्योंकि इसमें यहाँ पर एक सेंसर लगा हुआ गाड़ी के अंदर आगे की तरफ। यहाँ पर आप सामने देख सकते हो आपके गोल गोल यहाँ पर दिखाई दे रहा है, गोल गोल एक घुंडी सी दिखाई दे रही है मूर्ति के पीछे। तो ये सेंसर है जो इस गाड़ी के टेम्परेचर को डिटेक्ट करती है कि इस कार का भी टेम्परेचर थर्टी वन डिग्री सेंटीग्रेड है। अब इसको मैं यहाँ पर एक बार दबाता हूँ, देखिए तो यहाँ पर ट्रिप ए चालू हो गया। ट्रिप ए में मेरे यहाँ दो सौ सत्ताईस किलोमीटर आ रहा है और मुझे जो औसत माइलेज मिल रहा है उन्नीस पॉइंट आठ का दिखा रही है। ये औसत माइलेज है मेरा हाईवे का और सिटी का दोनों मिलाकर ये उन्नीस पॉइंट आठ आ रहा है। तो ये यहाँ पर डिस्प्ले के ऊपर आ रहा है और यदि इसको मैंने जो टैंक टू टैंक नापा है तो वो मेरे लगभग इसके अंदर अठारह पॉइंट पाँच के लगभग आ रहा है। कोई विशेष अंतर नहीं इसमें, ये कुछ मतलब जितना आपके डिस्प्ले पर आता है उससे आप इसको डेढ़ या दो किलोमीटर आप इसको कम मान सकते हो वास्तविक एवरेज को। इस बार मैं ट्रिप भी चालू किया है, मेरे दोनों को मैंने बराबर है मेरे यहाँ पे, यहाँ पर भी उन्नीस पॉइंट आठ आ रहा है। तो ये मेरा इसका एवरेज का मीटर है।
तो दोस्तों ये इस कार की एमआईडी के बारे में हो गया। और यहाँ पर ऊपर आपको ये मिल रहा है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर समय का बता रहा है कि इसमें अभी कितना समय हो रहा है, तो इसके बारे में बता रहा है। अब मैं आपको यहाँ कार स्टार्ट करके बताता हूँ। जैसे मैं कार स्टार्ट करूँगा तो ये सारे इंडिकेटर यहाँ पर जो भी इंडी अब मैं इस कार को स्टार्ट करूँगा, यहाँ पर जो भी आपको इंडिकेशन दिखाई दे रहे हैं सब यहाँ से चले जाएंगे। तो देखिए स्टार्ट करते समय ये देखिए, ये कार मैंने स्टार्ट कर दी है, बिल्कुल कोई ज़्यादा साउंड नहीं है कार में, कोई केबिन नॉइस नहीं है ज़्यादा। इस कार को जब भी स्टार्ट करना है पहले क्लच दबाना है, क्लच दबाने पर गाड़ी स्टार्ट होगी, क्लच नहीं दबाओगे तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो दोस्तों ये इसकी एमआईडी के बारे में था। देखिए आप मैं चल गया। अब देखो यहाँ पर अभी एक लाइट और जली हुई है, अभी मैंने सीट बेल्ट नहीं लगा रखा इसलिए ये जली हुई है। अब मैं सीट बेल्ट लगाता हूँ तो देखना अब ये यहाँ से लाइट ये चली जाएगी। एक मिनट दोस्तों मैं सीट बेल्ट लगा लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैं सीट बेल्ट लगाने वाला हूँ, लगाते ही चली जाएगी। ये देखिए ये मैंने यहाँ पर सीट बेल्ट लगा लिया है। सीट बेल्ट लगाते ही ये यहाँ से लाइट चली गई है। अब बचा यहाँ ये एक इंडिकेशन और बचा हुआ ये हैंड ब्रेक का है। अब मैं गाड़ी के हैंड ब्रेक को नीचे करता हूँ तो ये भी यहाँ से चली गई है। अब इसमें कोई सा भी इंडिकेशन दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब गाड़ी सही है बिल्कुल। तो दोस्तों ये मैंने इसको एमआईडी के बारे में बताया था। अब मैं गाड़ी को बंद कर देता हूँ। अब दोस्तों मैं आपको अगले वीडियो के अंदर गाड़ी के एवरेज के बारे में मैं आपको इसकी डिटेल से रिव्यू दूंगा और आपको मैं इसका हाईवे पे इसका चला के बताऊंगा। दोस्तों अगर मैं आपको रियल में बताऊं तो इस कार ने मेरे को, मैंने इसका हाईवे पर इसका जो डिस्प्ले पर जो मुझे एवरेज बताया है इसने छब्बीस पॉइंट पाँच का एवरेज बताया है, वो भी सत्तर से नब्बे की स्पीड पर। तो मैं आपको इसका रिव्यू करके भी दूंगा। तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, NK Auto tips को यहाँ पर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।